हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? होप्स हो कि आप सब बढ़िया होंगे। आज बनाएँगे दही वाली प्याज, एकदम यूनिक और आसान सी रेसिपी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो मैंने लिए हैं दो हरी मिर्च, इनमें से बीच में से चीरा लगा लिया। दो लिए सूखी लाल मिर्च और दो से तीन लिए मैंने प्याज। इनको देखिए इस तरह से मैंने काट लिया है। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। एक कटोरी लिए मैंने फ्रेश दही। गैस पे मैंने पैन रख दिया, गैस को कर दिया था ऑन। अब इसमें डाल दिया सरसों का तेल। एक चम्मच भर के डाल दिया मैंने इसमें राई, एक चम्मच डाल दिया ज़ीरा, थोड़ी सी डाल दी है हींग। देखिए जीरा, राई और हींग अच्छे से चटकने लगा। अब इसमें हम डाल देंगे हरी मिर्च और सूखी लाल मिर्च। अब डाल देंगे इसमें कटा हुआ लहसुन और अब डाल देंगे कटी हुई प्याज। प्याज को हमने जब तक फ्राई करना, जब तक कि प्याज हमारी सॉफ्ट ना हो जाए, जले ना, सॉफ्ट हो जाए, तब तक कि हमें इन्हें फ्राई करना है मीडियम टू स्लो गैस पे। पानी वगैरह भी मैंने इसमें कुछ ऐड नहीं किया, मसाले भी नहीं डाले हैं और नमक हम डालेंगे बाद में। तो देखिए एक कटोरी दही ली थी, इसमें कुछ सूखे मसाले ऐड कर दिए हैं, धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, थोड़ा सा डाल दिया किचन किंग मसाला। तो प्याज को चला लेंगे एक बार, इन्हें हमें सूखा ही फ्राई करना है। और फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियोस, रेसिपीज़, kitchen vlogs अच्छे लगते हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो देखिए हल्की हल्की जो हमारे प्याज है वो गुलाबी होने लगी हैं और थोड़ी सॉफ्ट भी हो चुकी हैं। थोड़ा सा इन्हें और पका लेंगे। एकदम आसान और यूनिक सी रेसिपी है। देखिए प्याज हमारी सॉफ्ट हो चुकी हैं। अब इसमें हम डाल देंगे दही, जिसमें हमने मसाले ऐड करके रखे थे। और गैस को हमने थोड़ी देर के लिए बंद कर देना है, क्योंकि पैन हमारा गर्म है। और दही को देखिए इस तरह से प्याज में मिक्स कर लेंगे। बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, जिससे कि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो गैस को मैंने ऑन कर लिया है, बिल्कुल धीमी गैस कर रखी है मैंने। तो दही को देखिए हम इस तरह से मिला लेंगे प्याज में। अब इसमें हम कुछ मसाले डालेंगे। मसालों में डालेंगे अमचूर पाउडर, थोड़ा सा डाल देंगे चाट मसाला और थोड़ा सा डाल देंगे नमक। नमक मैंने बाद में इसलिए ऐड किया ताकि दही हमारी फटे ना। तो देखिए दही वाली प्याज हमारी बनके हो चुकी है तैयार। आप इसे चावल के साथ खा सकते हैं, पराठों के साथ खा सकते हैं, नान के साथ भी ये काफ़ी टेस्टी लगती है खाने में। नमक ऐड करने के बाद इसको मिक्स कर देंगे। आप चाहे तो इसमें थोड़ी सी चीनी भी डाल सकते हैं ताकि ये थोड़ी खट्टी मीठी सी हो जाए। तो लीजिए तैयार है हमारी दही वाले प्याज। पाँच मिनट में बनने वाली रेसिपी है और एकदम टेस्टी रेसिपी है। अगर आपने एक बार बना के खा ली तो बार बार खाने और बनाने का मन करेगा।
बस आपने एक बात का ध्यान रखना है, प्याज को हमने तब तक फ्राई करना जब तक कि वो सॉफ्ट ना हो जाए। उन्हें सॉफ्ट करना है, जलाना नहीं है तो गैस को हम बिल्कुल स्लो पे रखेंगे। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।